भारत सरकार ने अठारह जुलाई से देश में कई वस्तुओं और सेवाओं पर कर की दरों में बदलाव किया है। GST के दायरे में अब कई ऐसी वस्तुएं भी आएंगी जिन पर पहले कर नहीं लगता था। नमस्कार, आपका स्वागत India.com पर। मैं हूं Devendra Tripathi. इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन सी वस्तुएं हैं जिन पर GST कर लगाया जा रहा है और कौन सी वस्तुएं ऐसी हैं जिन पर कर का रेट जो है पाँच प्रतिशत से बढ़ाकर बारह या बारह से बढ़ाकर अठारह किया जा रहा है। कई वस्तुओं के साथ साथ कई सेवाओं के कर दर में भी बदलाव किया गया है। सरकार ने ये फैसला GST परिषद की सैंतालीसवीं बैठक में लिए गए निर्णय के अंतर्गत किया है, जो कि उनतीस जून को हुई थी। लेकिन ये फैसला कई सारे पक्षों को रास नहीं आ रहा है। Confederation of All India Traders ने यह फैसला किया है कि छब्बीस जुलाई से देशव्यापी आंदोलन शुरू किया जाएगा और इस आंदोलन का मकसद देश में सरकार द्वारा अब तक किए गए कर दरों में बदलाव के विरोध के रूप में किया जा रहा है और इसका अंत जो होगा वो सितंबर में एक बड़े आंदोलन के साथ होगा। GST परिषद ने उनतीस जून को अपनी सैंतालीसवीं बैठक में जो फैसले किए थे उन्हें अठारह जुलाई से लागू तो कर दिया गया, लेकिन इस कदम ने कर प्रणाली को सरल और न्यायसंगत बनाने की सरकार की नीयत पर सवालिया निशान लगा दिए हैं। अठारह जुलाई से मछली, दही, पनीर, लस्सी, शहद, सूखा मखाना, सूखा सोयाबीन, मटर, गेहूं और अन्य अनाज तथा मुरमुरे पर अब पाँच प्रतिशत GST देना होगा। ये सभी सामान पहले कर मुक्त थे, लेकिन आपको बता दें कि ये पैकेट बंद सामानों पर ही लागू होगा। हालांकि खुली दही, खुला पनीर या लूज में बिकने वाले अनाज को अभी कर मुक्त रखा गया है। प्रिंटिंग, ड्राइंग इंक, धारदार चाकू, कागज काटने वाले चाकू और pencil sharpener, L E D lamp पर अठारह फीसदी टैक्स लगेगा। सोलर वाटर हीटर पर भी टैक्स पाँच प्रतिशत से बढ़ाकर बारह प्रतिशत कर दिया गया है। इसके अलावा होटल के सस्ते कमरों पर भी लगेगा GST. एक हजार रुपए से कम रेंट वाले होटल के कमरों पर बारह फीसदी की दर से टैक्स लागू होगा। सड़क, पुल, railway, metro, sewage treatment plant के लिए कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट मिलने पर अठारह फीसदी GST देना होगा, जो अब तक बारह फीसदी था। कुछ वस्तुओं और सेवाओं पर टैक्स कम भी किया गया है। आइए जानते हैं वो कौन सी वस्तुएं और कौन सी सेवाएं हैं। सर्जरी से जुड़े कुछ उपकरणों पर GST बारह फीसदी से घटाकर पाँच फीसदी कर दिया गया है। फ्यूल से चलने वाली गाड़ियों से माल ढुलाई होने पर भी अठारह की बजाय अब बारह फीसदी GST देना होगा। Confederation of All India Traders के इस विरोध के चलते क्या सरकार अपने फैसले पर पुनर्विचार करेगी, ये तो अभी तय नहीं है। लेकिन वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में GST परिषद की जो बैठक हुई थी उनतीस जून को, उसमें जो फैसला लिया गया था उसको यथावत रूप में एज it is सरकार ने लागू कर दिया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा India.com के साथ। धन्यवाद।